दोस्तों आज हम बात करने वाल है 35 भाई 45 प्लान के 35 क्राइब का हूस प्लान जा हम डिसकस करेंगे जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे इसी मॉडल को यह मॉडल मैंने ज्यादा तो वाइट कलर का बनाया है बस कुछ चीजें ग्रीन कर दी है तो आप हमारी सब्सक्र सब्सक्राइब कर रहा हूं इसका फ्रेंट की बात करें तो 35 फिट है सामने से 35 फिट है और लंबाई की बात करें तो यह 45 फिट है यहां पर फ्रेंट का जो इलिविशन दिया है यह बहुत ही बेतरी ना आप देख पार होगे मॉडर्न हाउस टाइब का एक कोठी या विला कम रहेगा क्योंकि यहां पर ज्यादा तर इटो या ब्रिक्स की ही रेलिंग बनी है और कोई एक्स्टा मैट्रियल यूजिन नहीं किया है अब हम बात करते हैं इसके पूरे मॉडल की तो इसी को हैं हम डिसकस करेंगे पूरा अंदर का इंडिर क्या है और इसका साइज बग चाहत नोमबर है आप हम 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 पर कन्टेक्ट करें लिक्रिमन पर आपको कांटेक्ट रहिदा करें जब कहले हैं कि वह अंका सोविस्ता करें तो ऊसमें लेकिंगे जो 52 और प्रापर तरीके से बीम कॉलम का कंस्ट्रक्शन पूरा डेटेल देते हैं तो आप एक बर हमारी प्लेट सर्विस के इस्तमाल जरूर करें तो अब हम पूरे मॉडल को डिसकस करेंगे इसका अगर हम जूम करके इस मॉडल को दिखाते हैं आपको तो सबस्प्रेश के ग्राउं का पार्ट है यह दिखिए जिग-जैक मुशन का आप देख पा रहे होंगे यह तो यह एक डिजाइनिंग के पार्ट से यह प्लर्स दोस्तों मैंने दिये है और जैसे आप इंट्री करते हैं फ्रेंट में आपको दो बैड्रूम मिलते हैं जिसके लिए मैंने विंडो बाहर से दिया है जो की थोड़ा डिजाइनिंग का पार्ट है और यह आपका पूरा विंडो ग्लासिस का अंदर है आप इंट्री करते हैं यहां से तो में डोर आपको देखने हैं दोस्तों यह मिलना होगा राउंड करका यह आप देखीगा यहां पर मैंने डोर नहीं लगाए सि की जगह छोड़ दिये साइड में दोनों आपको विड़नों मिलती है में डोर के जैसे विंडिलेशन होगा प्रॉपर तरीके साप इंट्री करते हैं अंदर तो जैसा आप इंट्री अंदर करते हैं ता आपको चार बैट्रूम मिल जाते हैं चारों कॉर्नर पर हैं यह एक चारों बैट्रूम फ्रेंट में दो हैं और बैक साइड में दो हैं साइड में आपको मिल जाता इस टेर्स यह देखी गए साइड से जिससे आप उपर जाएंगे छत पर और यह आपका लिविंग हॉल पूरा मिल जाता बड़ा सा यहीं से पूरे घर में इंट्री होती है द फ्रेंट वाले रूम की बात अगर इन वाले रूमों की बात करें तो यहां पर भी डोर यहीं लिवींग हाल से अलग давай दिया है विंडो भी दिया है और सबसे फर landlord से अग्र elsामने अगर आम मशलिचेश्भ dynasty बहुक्के आपका बढ़ा सा किचिन बना अगर आप और भी अपने घर को विंटलेट करना चाहते हैं तो आप बीच में आपर जाल रखवा सकते हैं चाहते हैं जिससे आपका घर में रोशनी और हवा बगएर आता रहेगा प्रॉपर तरीके से तो यह पर आपको चार बैडू मिलते हैं लेट बात मिलता है स्टेर्स औ और अगर आप कार पार्किंग की सोच रहे हैं आगर आप कार पार्किंग करना चाहते हैं यहीं पर इसमें यह लगबाई में फिट पर पिलर बनाय का फिलर बनाय है यहां से आप सलोप लगा देंगे तो आप हम meng striving कर पाएंगे लेकिन थोड़ी इस की चवायी का में तो उसी के according आपर से adjust कर देंगे क्योंकि इन रूमों की लंबाई भी लगबग 13-13 फोट है इनको आपको छोटा करना पड़ेगा थोड़ा shift करना पड़ेगा पूरा लेकिन क्योंकि हमारी जो requirement कर पार्किंग की नहीं थी इसलिए मैंने उसी के according यह house क्रेट किया है अब हम बात करते हैं इसके second floor की तो यह दोस्तों का second floor है कुछ भी रिजाइन नहीं किया चारो तरफ सारे तिन फिर्ट का boundary और फ्रेंड में रेलिंग का डिजाइन दिया है यह देखीगा कुछ प्योपी क सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं नमबर आपको description में मिलेगा और आपका घर बनकर रेडियो हो जाता है तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा शेयर करें और अगर आपका कोई बीडाउट है तो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं तो।